Good morning students. Vector lecture two में आप सभी का स्वागत है। इस लेक्चर्स में हम लोग पढ़ेंगे general points regarding vectors. General points regarding vectors. सबसे फर्स्ट पॉइंट है हमारा वेक्टर नोटेशन। वेक्टर्स को स्टूडेंट्स जनरली हम लोग बोल्ड कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं एंड एरो ओवर it, और उसके ऊपर हम लोग क्या लगा देते हैं, एरो ओवर it. Vectors को जनरली स्टूडेंट्स हम लोग कैपिटल लेटर्स यानी कि बोल्ड कैपिटल लेटर से और लेटर्स के ऊपर हम लोग एरो लगाकर रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे वेक्टर ए, इसे क्या पढ़ा जाएगा स्टूडेंट, देखिए वेक्टर ए, और इसे स्टूडेंट्स हम लोग इस लेटर से भी लिख सकते हैं, बोल्ड लेटर। इसे भी स्टूडेंट्स हम लोग क्या पढ़ेंगे, वेक्टर ही पढ़ेंगे, वेक्टर ए। वेक्टर के पास स्टूडेंट्स जैसा कि हम लोग को मालूम था कि वेक्टर कोई भी वेक्टर है, जैसे यहाँ लिखते हैं, उस वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड और साथ साथ क्या है उसके पास डायरेक्शन। तो वेक्टर ए को स्टूडेंट्स इस तरह से लिखा जाता है और मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए को मॉड लगा के लिखा जाता है एंड डायरेक्शन को स्टूडेंट्स हम लोग किससे देखते हैं, देखिए ए कैप से। ये एक बेसिक मीनिंग है। तो कोई भी वेक्टर्स को अगर लिखना हो तो वेक्टर ए यानी एक कैपिटल लेटर के ऊपर आप एरो लगा कर लिख सकते हैं एंड मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर लिखना हो तो मॉड ऑफ वेक्टर ए लगा लीजिए। और मॉड ऑफ वेक्टर ए को स्टूडेंट्स हम लोग या तो आप मॉड को इस तरह से लिखें या एक सिंपल लेटर ए से आप डिनोट कर दें, तभी ये क्या बनेगा स्टूडेंट्स, वेक्टर ही कहलाएगा, यानी कि उसका मैग्नीट्यूड कहलाएगा। और मैग्नीट्यूड स्टूडेंट्स हमेशा कैसा होता है, देखिए पॉजिटिव होता है। तो किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड ऑलवेज क्या होता है, पॉजिटिव होता है। ओके स्टूडेंट्स, सेकेंड हमारा वेक्टर को डिनोट करने का ग्राफिकल मेथड। ग्राफिकल मेथड क्या बोल रहा है स्टूडेंट, देखिए मान लीजिए कि किसी प्लेन में से एक्स वाई प्लेन में एक पॉइंट ए है और ये रहा पॉइंट, देखिए क्या चीज, पॉइंट बी। यदि आप वेक्टर को ए से कहाँ लिखना चाहते हो, देखिए बी तक, तो ए जो हुआ हमारा कौन सा पॉइंट हो गया, देखिए स्टार्टिंग पॉइंट, एंड बी कौन सा पॉइंट हो गया, देखिए टर्मिनल पॉइंट, टर्मिनल और फाइनल पॉइंट।
इसको स्टूडेंट्स हम लोग इनिशियल पॉइंट भी कह सकते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट को इनिशियल पॉइंट। अब ये जो वेक्टर ए बी लिखा हुआ है, इस वेक्टर को लिखने का तरीका हो गया, आप इसे कैसे लिख सकते हैं, देखिए ए से किसके तरफ एरो करना है, देखिए बी की तरफ, ए से किसके तरफ एरो करना है, बी की तरफ, यानी फाइनल पॉइंट की तरफ। तो इस, इसे स्टूडेंट्स हम लोग वेक्टर ए बी कहते हैं। क्या पढ़ते हैं इसे स्टूडेंट्स हम लोग, वेक्टर, वेक्टर ए बी। क्या पढ़ेंगे इसे students, vector A B. Okay, ये जो वेक्टर है स्टूडेंट्स वो एक्स एक्सिस से सपोज कीजिए कितना एंगल बना रहा है, देखिए थीटा। तो इसको स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देंगे कि vector A B making an angle theta with the X axis. Okay, जहाँ पे स्टूडेंट्स आप देखिए ये जो एरो है, इस एरो का जो लेंथ होता है, यानी ये, ये वेक्टर का यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ हो गया, लेंथ ऑफ एरो, लेंथ जो हुआ है स्टूडेंट्स वो बेसिकली मैग्नीट्यूड को शो करता है, एंड ये जो एरो है वो बेसिकली किसको शो करता है, डायरेक्शन को। तो लेंथ ऑफ वेक्टर रिप्रेजेंट करता है मैग्नीट्यूड को, and arrow represent the direction of given vector. Okay students, एक गिवन पॉइंट से नोट्स में कि a vector can be displaced from one position to another position. एक वेक्टर है सपोज कीजिए ओ ए, इस ओ ए वेक्टर को आप कहीं पे भी क्या कर सकते हो, डिस्प्लेस कर सकते हो without changing their, without changing magnitude and their sign and direction. तो वेक्टर में कोई चेंज नहीं होता है, vector remain same, vector remain same, यानी वेक्टर में कोई भी बदलाव नहीं होगा। और इस प्रॉपर्टी को, such property, this property of vector is called shifting properties of vector. क्या कहते हैं इसे, shifting properties of vector. Shifting यानी parallel shifting properties of vector, parallel shifting properties of vector या प्रॉपर्टी ऑफ वेक्टर।
ओके, तो यही ये पॉइंट बोला है कि vector can be displace from one position to another position during the displacement if we do not change the direction and magnitude. अगर उसके डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड का आप नहीं बदलते हो, देखिए यहाँ पे मैग्नीट्यूड भी सेम रहा एंड डायरेक्शन भी क्या रहा, सेम। आप मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन को क्या कर सकते हैं, चेंज नहीं करते हैं, तो उस स्थिति में वेक्टर्स हमेशा क्या होते हैं, अनचेंज्ड होते हैं, वेक्टर रिमेन सेम। ओके, आप इसे कहीं पे भी शिफ्ट कर सकते हैं, यहाँ पे भी शिफ्ट किया जा सकता है, यहाँ पे भी शिफ्ट कर सकते हैं, यानी वेक्टर्स को आपको हमेशा पैरेलली ही शिफ्ट किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट है angle between two vectors. Angle between two vectors, ये रहा स्टूडेंट्स एक वेक्टर मान लीजिए, ये रहा वेक्टर ए और ये कोई रहा वेक्टर बी। ये जो पॉइंट है स्टूडेंट्स, इस पॉइंट को हम लोग कहते हैं coincide point, coinciding point, tail to tail. Tail का किसके साथ है स्टूडेंट, देखिए टेल के साथ, और, और करके लिखा जा सकता है हेड का किसके साथ, हेड के साथ। जैसे कि ये एग्जांपल में देखिए कैसे लिखा हुआ है, कुछ इस तरह से, ये रहा वेक्टर ए, ये रहा वेक्टर बी। ये जो पॉइंट है कोइंसाइडिंग विथ हेड है और ये जो पॉइंट है वो कोइंसाइडिंग विथ क्या है, टेल है। तो ये जो एंगल है, इस एंगल को स्टूडेंट्स हम लोग थीटा बोल रहे हैं, इस एंगल को भी हम लोग क्या बोल रहे हैं, देखिए थीटा। ये जो दोनों एंगल है थीटा, वो कैसे एंगल है, एक्यूट, एक्यूट एंगल। यदि स्टूडेंट्स दो वेक्टर दोनों या तो कोइंसाइड हो जाए आइदर टेल टू टेल और head to head, then acute angle between these two vector is known as angle between two vectors. दो वेक्टर के बीच का एंगल स्टूडेंट्स हमेशा जीरो से लेकर 180 के बीच में होता है। यदि दो वेक्टर्स के बीच में, ये देखिए एंगल कितना हो, देखिए जीरो, जब दोनों वेक्टर्स आपस में क्या हो जाते हैं, पैरेलल होते हैं।
फर्स्ट केस, ये रहा वेक्टर ए और ये रहा वेक्टर बी। आप देख सकते हैं दोनों वेक्टर्स का एरो एक दूसरे के अपोजिट है, तो यहाँ पे पैरेलल होता है तो एंगल बनता है जीरो, ये बन गया एंटी पैरेलल, एंटी पैरेलल। इस केस में स्टूडेंट्स थीटा कितना है देखिए 180 डिग्री है। अब आप कोई भी वेक्टर लेते हो, जैसे देखिए ये रहा वेक्टर ए, ये रहा वेक्टर बी, तो इन दोनों के बीच में जो भी एंगल बनेगा थीटा, वो थीटा ऑलवेज जीरो से लेकर के किसके बीच में होगा, 180 डिग्री के बीच में। तो थीटा जो एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स है उसके बीच का लोअर एंगल हो गया जीरो एंड अपर एंगल कितना हो गया 180। ये एग्जांपल देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया है, क्या इस पॉइंट को देखिए, क्या ये कोइंसाइडिंग विथ टेल और टेल है या हेड और हेड है, तो नहीं। हमें क्या करना पड़ेगा students, parallel shifting property use करते हुए इस वेक्टर को, जो वेक्टर बी है, इस वेक्टर को हमें क्या करना पड़ेगा, शिफ्ट करना पड़ेगा। तो इस बी वेक्टर को आप क्या कर लीजिए, बाहर की ओर पैरेलल शिफ्टिंग लगाते हुए इसको शिफ्ट कीजिए। तो ये जो एंगल होगा स्टूडेंट्स आप क्लियरली देख सकते हैं, ये एंगल होगा 180 माइनस का 120 इक्वल टू कितना डिग्री, 60 डिग्री। तो ए और बी के बीच में स्टूडेंट्स यहाँ पे कितना एंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, 60 डिग्री। ओके, तो जब भी हमें दो वेक्टर्स के बीच में एंगल निकालना हो तो हम लोग क्या करते हैं कि कोइंसाइड कराते हैं वेक्टर्स को आइदर टेल टू टेल और हेड टू हेड। अगर वो नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, पैरेलल शिफ्टिंग प्रॉपर्टी का यूज करते हुए कोइंसाइड कराएँगे टेल टू टेल और हेड टू हेड। ओके, और जो उन दोनों के बीच में जो एक्यूट एंगल होगा, इस बात का भी प्रॉपर ध्यान होना चाहिए। एक्यूट एंगल जो बनेगा ए और बी के बीच में, वही एंगल हमारा क्या कहलाएगा, एंगल बिटवीन वेक्टर्स कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट है स्टूडेंट्स हमारा काइंड्स ऑफ वेक्टर और types of vector. First vector को स्टूडेंट्स हम लोग नाम देते हैं यूनिट वेक्टर। एक्चुअल में स्टूडेंट्स इसका यूज हम लोग करते हैं for finding direction of given vector, given vector use to find direction of given vector. और यूनिट वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड कितना होता है, यूनिट होता है, it's called unit vector. इसका नोटेशन जो होता है वो स्टूडेंट्स ए कैप से पढ़ा जाता है, रीड एज ए कैप। कोई भी वेक्टर है स्टूडेंट्स, वेक्टर, तो उस वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड होता है और साथ साथ उसका क्या होता है स्टूडेंट्स, डायरेक्शन। तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हैं कि direction of a vector equals to vector upon its magnitude.
Unit vector merely indicates direction, जैसा कि यहाँ पे आप लिखा हुआ है कि यूनिट वेक्टर किसको रिप्रेजेंट करता है, डायरेक्शन को। यूनिट वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन हो और किस एक्सिस में हो, एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में और जेड एक्सिस में, जनरली डिनोट किया जाता है आई कैप से, जे कैप से और किससे, के कैप से। तो आई कैप का स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड हमेशा कितना मिलेगा, वन, और किसके अलोंग तरफ होता है students, along X axis. J cap का स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड तो वन होगा, लेकिन किसके अलोंग होता है ये, अलोंग वाई एक्सिस। और के कैप का स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड तो वन होगा, लेकिन किसके अलोंग होगा ये, अलोंग जेड एक्सिस। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये रहा वेक्टर, यानी ये कोऑर्डिनेट दिखाते हैं एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। ये रहा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। ये रहा ओरिजिन ओ। तो यहाँ से स्टूडेंट जो वन मैग्नीट्यूड होगा वो हमारा आई कैप दिखाएगा, यहाँ से जो वन मैग्नीट्यूड होगा वो हमारा जे कैप दिखाएगा, और यहाँ से जो वन मैग्नीट्यूड होगा वो किसको शो करेगा, के कैप को शो करेगा। ओके स्टूडेंट्स, सेकेंड हमारा जीरो वेक्टर और नल वेक्टर, इसको स्टूडेंट्स हम लोग एम्प्टी वेक्टर भी कहते हैं, एम्प्टी वेक्टर। एक वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड कितना है स्टूडेंट देखिए zero is called null vector. एक वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाए zero is called null vector. Zero vector has no specific direction, यानी जीरो वेक्टर के पास कोई भी स्पेसिफिक डायरेक्शन नहीं होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे देखिए कोई वेक्टर ए है और इसको मैग्नीट्यूड में हम लोग देखते हैं जीरो, डायरेक्शन चाहे तो हम लोग आई कैप लगा सकते हैं, डायरेक्शन चाहे तो हम लोग जे कैप लगा सकते हैं, या डायरेक्शन चाहे तो हम लोग कोई भी के कैप लगा सकते हैं, या एनी अदर डायरेक्शन। तो कोई भी स्पेसिफाइड डायरेक्शन नहीं होता, no any specified specified direction, यानी जीरो वेक्टर के पास कोई भी स्पेसिफाइड डायरेक्शन नहीं होता है, यानी इसके डायरेक्शन क्या होते हैं, अनडिफाइंड होते हैं। डायरेक्शन क्या होता है, अनडिफाइंड, और we can say undefined, undefined. The position vector of origin is zero vector. Position vector of origin, जैसे कि आप देखिए यहाँ पे ये रहा एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट और ये जेड कोऑर्डिनेट, ये रहा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ये रहा पॉइंट ओ। तो position vector of origin, origin या हमेशा इसको हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स बताइए, इसको हम लोग कहते हैं जीरो वेक्टर कहते हैं। सेकेंड पॉइंट हो गया, ये रहा फर्स्ट पॉइंट। थर्ड पॉइंट बोला जा रहा है कि zero vectors are only mathematical importance, यानी जीरो वेक्टर्स के पास सिर्फ और सिर्फ मैथमेटिकल इंपॉर्टेंस होता है, इसका कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं है, यानी zero vectors have only mathematical importance. Okay, नेक्स्ट है हमारा इक्वल वेक्टर्स। सपोज कीजिए दो वेक्टर्स है ए और बी, दो वेक्टर्स हमारे पास गिवन है ए एंड बी। इक्वल होने के लिए, इक्वल होने के लिए, इक्वल वेक्टर्स बनने के लिए कंडीशन है कि उसका डायरेक्शन साथ साथ उसका मैग्नीट्यूड दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। Equal must be, must be equal. Two vectors A and B are said to be equal vectors if their magnitude and direction are equal. Okay, parallel vectors, दो वेक्टर्स आपके पैरेलल होंगे। देखिए ये रहा वेक्टर ए और ये रहा वेक्टर बी। यदि दोनों के बीच में स्टूडेंट्स एंगल कितना हो जाए, जीरो डिग्री, तो ऐसे वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग क्या कहेंगे, पैरेलल वेक्टर्स कहेंगे। या ये दोनों के दोनों कौन से डायरेक्शन में हो, सेम डायरेक्शन में हो। इसका मैग्नीट्यूड इक्वल हो भी सकता है एंड मैग्नीट्यूड इक्वल नहीं भी हो सकता है। एक स्पेशल केस बनता है यदि दोनों का मैग्नीट्यूड क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या हो जाए, इक्वल। एक कंडीशन डालेंगे कि दोनों वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, तो ये जो वेक्टर्स बनता है वो क्या बन जाता है, इक्वल वेक्टर्स। तो जितने भी स्टूडेंट्स इक्वल वेक्टर्स हैं वो सबके सब पैरेलल वेक्टर्स होते हैं, but converse is not true. The two equal vectors are always parallel, but two parallel vectors may not be equal. Okay students, next है एंटी पैरेलल वेक्टर्स, या इसी को हम लोग नाम देते हैं अनलाइक वेक्टर्स। इस पैरेलल वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग क्या नाम देते हैं, लाइक वेक्टर्स नाम देते हैं, लाइक वेक्टर्स। एंटी पैरेलल जब दोनों वेक्टर्स का डायरेक्शन एक दूसरे के क्या हो जाए स्टूडेंट्स, अपोजिट हो जाए, मैग्नीट्यूड इक्वल हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। एंगल जो होगा स्टूडेंट्स दोनों के बीच में कितना डिग्री होगा एंटी पैरेलल्स में, 180 डिग्री होगा। ये रहा वेक्टर ए और ये रहा स्टूडेंट्स देखिए वेक्टर बी, दोनों के बीच में एंगल कितना है यहाँ पे 180 डिग्री, तो ये एंटी पैरेलल वेक्टर्स हो गया। इसी में स्टूडेंट्स स्पेशल केस अप्लाई करते हैं कि वेक्टर ए और वेक्टर बी अगर दोनों का मैग्नीट्यूड एक हो जाए तो ये वेक्टर्स हमारा कहलाएगा स्टूडेंट्स नेगेटिव वेक्टर्स। क्या कहलाएगा, नेगेटिव वेक्टर्स। तो नेगेटिव वेक्टर्स में क्या होता है स्टूडेंट बताइए, दो वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल होता है और साथ साथ उसका डायरेक्शन एक दूसरे के क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं, एक दूसरे के क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं, तो कहलाते हैं हमारे एंटी नेगेटिव वेक्टर्स कहलाते हैं। तो एक बात यहाँ पे बोला जा सकता है कि जितने भी नेगेटिव वेक्टर्स होते हैं वो एक दूसरे के पैरेलल तो होते हैं एंटी पैरेलल, बट सारे anti parallel vectors negative vectors हो, ये कन्वर्स है, ये ट्रू है ए, और फॉल्स है। Okay students.
जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ देखिए नेगेटिव वेक्टर्स। नेगेटिव वेक्टर्स का सिंपल मीनिंग होता है डायरेक्शन उसके क्या हो, गिवन वेक्टर के अपोजिट होना चाहिए एंड मैग्नीट्यूड में क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ओके, तो इसी को स्टूडेंट्स हम लोग कहते हैं नेगेटिव वेक्टर्स। नेक्स्ट है कंकरेंट या को इनिशियल वेक्टर्स। यदि स्टूडेंट्स किसी एक गिवन पॉइंट से, किसी गिवन पॉइंट से वेक्टर्स क्या करता हो, इनिशिएट करता हो, वहाँ से बाहर निकलता हो, तो ऐसे वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग क्या कहते हैं, कंकरेंट वेक्टर्स या को इनिशियल वेक्टर, जिसका इनिशियल पॉइंट्स क्या हो स्टूडेंट, देखिए इनिशियल पॉइंट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। Vectors whose initial points are same is called co-initial point और कंकरेंट पॉइंट। ओके, तीनों वेक्टर से A B and C concurrent है क्योंकि वो कहाँ से पास हो रहे हैं, देखिए पॉइंट ओ से, क्योंकि सबका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है स्टूडेंट्स, ओ है, तो ऐसे वेक्टर्स को हम लोग कंकरेंट वेक्टर्स या को इनिशियल वेक्टर्स कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है स्टूडेंट्स को प्लेनर। को का मतलब हो गया सेम, और प्लेनर का मतलब क्या हो गया, एक प्लेन में, यानी कि वेक्टर्स यदि एक प्लेन में लाई करते हो तो ऐसे वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग क्या कहते हैं, को प्लेनर वेक्टर्स कहते हैं। देखिए vectors lying in same plane are called coplanar vectors. दो वेक्टर्स स्टूडेंट्स ऑलवेज, दो वेक्टर्स ऑलवेज कोप्लेनर होते हैं। Two vectors, two vectors are always, two vectors are always coplanar. दो वेक्टर्स हमेशा कोप्लेनर होते हैं, but three or more vectors, three or more vectors may or may not be, may or may not be coplanar, may not be coplanar. Okay students, दो वेक्टर्स ए और बी है वो कंकरेंट है, देख रहे हैं क्या है, कंकरेंट, तो इसको हम लोग नाम देते हैं कंकरेंट कोप्लेनर। यदि कोप्लेनर हो साथ साथ दोनों के इनिशियल पॉइंट अगर एक हो जाए, देखिए एक प्लेन हम लोग ले लिए एक्स वाई, इस एक्स वाई प्लेन में दो वेक्टर्स है, जैसे कि ये ए और दूसरा बी, तो यहाँ पे दोनों वेक्टर्स कैसे हैं स्टूडेंट्स, इसको हम लोग नाम दे रहे हैं कोप्लेनर। क्या नाम दे रहे हैं, कोप्लेनर। बट यही स्टूडेंट्स दो वेक्टर्स एक्स वाई प्लेन में तो हो, बट दोनों का स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो जाए स्टूडेंट, देखिए एक हो जाए, तो ऐसे वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग नाम देते हैं कंकरेंट, कंकरेंट कोप्लेनर।
Concurrent coplanar vectors. Okay students, next है ऑर्थोगोनल। ऑर्थोगोनल वेक्टर्स का मतलब होता है स्टूडेंट्स परपेंडिकुलर वेक्टर्स। क्या नाम होता है? परपेंडिकुलर वेक्टर्स। यदि स्टूडेंट्स दो वेक्टर्स के बीच में एंगल कितना हो जाए 90 डिग्री, तो ऐसे वेक्टर्स को हम लोग क्या नाम देते हैं स्टूडेंट्स? कंकरेंट वेक्टर्स। यदि angle between vector A and vector B कितना हो जाए स्टूडेंट्स 90 डिग्री, तो ऐसे वेक्टर्स को स्टूडेंट्स हम लोग कहते हैं कि vector A and vector B एक दूसरे के ऑर्थोगोनल है। Vector A perpendicular to vector B, यानी A orthogonal to orthogonal to vector B. यहाँ पे आप स्टूडेंट्स देख सकते हैं, ये रहा एक्स एक्सिस, ये रहा वाई एक्सिस और ये रहा Z axis. X axis, Y axis, Z axis. इधर होता है स्टूडेंट्स आई कैप, इस तरफ होता है स्टूडेंट्स जे कैप और इस तरफ क्या होता है के कैप। आप क्लियरली यहाँ से देख सकते हैं कि I cap, J cap and K cap are mutually perpendicular vectors, mutually perpendicular और orthogonal vectors, ortho orthogonal vectors, orthogonal vectors. Okay, next है students multiplication and division of vector by a scalar. हमारे पास गिवन है स्टूडेंट्स वेक्टर ए, ये हमारे पास गिवन है, एक स्केलर है, ये भी हमारे पास गिवन है। यदि स्टूडेंट्स हम लोग क्या करते हैं, इस स्केलर को मल्टीप्लाई करते हैं वेक्टर के साथ, तो एक दूसरा वेक्टर हमें मिलता है क्या चीज, बी। यदि स्टूडेंट्स किसी वेक्टर को आप मल्टीप्लाई करते हो किसी अनदर वेक्टर से, तो ऑलवेज आपको मिलता है क्या, एक वेक्टर ही मिलता है। ऑलवेज, ऑलवेज गिव्स वेक्टर। अब डिपेंडिंग ऑन एम, एम के वैल्यूज पे, depending on, depending on M, M के डिपेंडेंसी के आधार पे वेक्टर्स के टाइप्स बनते हैं। जैसा पहला, यदि एम का वैल्यू जीरो हो जाए तो वेक्टर नल बन जाएगा, नल वेक्टर कहलाता है। यदि स्टूडेंट्स एम का वैल्यू वन हो जाए तो वेक्टर इक्वल कहलाता है।
यदि स्टूडेंट्स m का वैल्यू ग्रेटर देन वन हो जाए तो वेक्टर जो होता है वो पैरेलल होता है, यानी ये दोनों मिल करके पैरेलल कहलाएगा। फोर्थ पॉइंट है स्टूडेंट्स, यदि m का वैल्यू लेस देन वन हो जाए तो ये कहलाएगा students anti parallel, anti parallel. यदि स्टूडेंट्स m का वैल्यू माइनस का वन हो जाए तो ये दोनों मिलकर तो एंटी पैरेलल कहलाएगा, लेकिन ये अकेला क्या कहलाएगा, नेगेटिव कहलाएगा। तो depending on the scalar values m हमको वेक्टर्स के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स मिलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, m हमेशा क्या होता है, नॉन जीरो होता है, नॉन जीरो स्केलर है ये। यहाँ पे स्टूडेंट्स दो स्केलर है m plus N, यदि आप उसको ऐड करके मल्टीप्लाई करते हैं किसी वेक्टर के साथ तो आप उसे सिंपली इस वेक्टर को m से मल्टीप्लाई कर सकते हो और इसी वेक्टर को किससे मल्टीप्लाई किया जा सकता है, n से। तो m a plus का n a। Similarly students यहाँ पे देखिए क्या है, एक वेक्टर का मल्टीप्लाई, स्केलर का मल्टीप्लाई किया गया है n से, तो आप इसको इस फॉर्म में लिख सकते हो या इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है स्टूडेंट, देखिए कि किसी वेक्टर ए को आप नॉन जीरो स्केलर m से आप डिफाइन डिवाइड कर सकते हो। जैसे कि कोई वेक्टर ए है, आप इसको डिवाइड कर सकते हो किसी नॉन जीरो स्केलर से, तो आपको कोई अनदर वेक्टर क्या मिलेगा, बी मिलेगा। तो डिवीजन वेक्टर्स में पॉसिबल है जब उसका डिवीजन किससे किया जाए, किसी स्केलर क्वांटिटी से किया जाए। ओके स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन दिया गया स्टूडेंट्स कि हमें फाइंड करना है एंगल बिटवीन वेक्टर्स। क्या फाइंड करना है, angle between vector A and vector B. First figure में स्टूडेंट्स दोनों वेक्टर कोइंसाइड करें किसी टेल से, तो आप देखिए यहाँ पे टेल टेल से कोइंसाइड करा है, टेल टू टेल। तो स्टूडेंट्स जो एक्यूट एंगल बना है, एक्यूट एंगल यहाँ पे कितना बन गया, 45, तो 45 इसका करेक्ट आंसर हो गया। तो फर्स्ट में थीटा इक्वल्स टू कितना हो गया स्टूडेंट, देखिए 45 डिग्री। सेकंड में स्टूडेंट देखिए यहाँ पे क्या दोनों हेड टू हेड कोइंसाइड कर रहा है, हेड टू हेड, तो हेड टू हेड कोइंसाइड करने की वजह से स्टूडेंट्स जो एक्यूट एंगल है इन दोनों के बीच में कितना है देखिए 150 डिग्री। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स 150 डिग्री सेकेंड फिगर का करेक्ट आंसर हुआ। बट स्टूडेंट्स थर्ड फिगर में देखिए यहाँ पे कोइंसाइड नहीं है, यहाँ पे हेड का कोइंसाइड है किसके साथ, टेल के साथ। तो बाय यूजिंग शिफ्टिंग प्रॉपर्टी हमें वेक्टर को क्या करना चाहिए, पैरेलली शिफ्ट करना चाहिए। एंड दोनों के बीच में स्टूडेंट जो एक्यूट एंगल बनेगा that acute angle is known as angle between two vectors, that is कितना हो जाएगा स्टूडेंट देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा हमारा 35 डिग्री। कितना होगा स्टूडेंट देखिए, तो यहाँ पे थर्ड में बन रहा है एंगल कितना है स्टूडेंट देखिए 35 डिग्री। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसमें देखिए, what is the angle between A and negative of three by two of A. जैसे कि स्टूडेंट्स एक वेक्टर ए दिया हुआ है एंड दूसरा वेक्टर में हम लोग ए के ही अंदर मल्टीप्लाई करते हैं किसके साथ, नेगेटिव ऑफ थ्री बाई टू से, तो एक दूसरा वेक्टर बनेगा से वेक्टर बी। आप इस वैल्यू को देखिए स्टूडेंट्स, ये वैल्यू जरूर किसी को रिप्रेजेंट कर रहा है, किसी एम स्केलर को। यदि स्टूडेंट्स स्केलर के वैल्यू लेस देन वन हो जाए, वन से जब भी छोटा होता है तो वो वेक्टर एक दूसरे के पैरेलल हो गए या एंटी पैरेलल हो गए। यहाँ पे स्टूडेंट्स एंटी पैरेलल बन गया, anti parallel, anti parallel vectors बनते ही स्टूडेंट्स दो वेक्टर के बीच का एंगल हम लोग जानते हैं कि हमेशा कितना होता है, 180 डिग्री। तो एंटी पैरेलल वेक्टर्स बनते ही स्टूडेंट्स दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल कितना हो गया, 180 डिग्री। ओके स्टूडेंट्स, हम लोग लेक्चर टू को ओवर करते हैं। इस लेक्चर्स में स्टूडेंट्स हम लोग वेक्टर्स के जनरल पॉइंट्स के बारे में पढ़ा, कुछ टाइप्स के बारे में पढ़ा, एंगल बिटवीन वेक्टर्स के बारे में पढ़ा और एक दो क्वेश्चंस हमने किए। ओके स्टूडेंट्स, प्रॉपर आप लोग नोट्स बनाएं। जो भी पॉइंट्स आपको समझने में दिक्कत हो रही है तो वीडियोस को बार बार रिवाइंड करें और उसके सारे पॉइंट्स को समझें। लेक्चर्स को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप के माध्यम से या फेसबुक के माध्यम से आप इसे शेयर ज़रूर करें। Okay, thank you.